एनआईए ने 17 जगहों पर मारे छापे, 10 संदिग्ध गिरफ्तार, रॉकेट लॉन्चर सहित बड़ी मात्रा में मिले विस्फोटक। अब समाचार विस्तार से। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए ने आज बड़ी कार्रवाई करते हुए अलग अलग 17 जगहों पर छापे मारकर 10 संदिग्ध आतंकियों को गिरफ्तार किया है। एनआईए ने इन लोगों से रॉकेट लॉन्चर सहित बड़ी मात्रा में विस्फोटक भी बरामद किए हैं। एनआईए के आईजी आलोक मित्तल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया है कि संदिग्ध लोग विदेश में बैठे हैंडलर से लगातार टच में थे। ये आईएस से प्रभावित मॉड्यूल हैं। एनआईए के आईजी आलोक मित्तल ने कहा, मुफ्ती सोहेल नाम का शख्स इस गैंग का लीडर है और वो दिल्ली के जाफराबाद में रहता है। उन्होंने बताया कि सोहेल अमरोहा का रहने वाला है और वहीं पूरे ग्रुप को डायरेक्ट कर रहा था। आलोक मित्तल ने आगे बताया कि इन लोगों को बहुत सारे बम बनाने थे। मित्तल ने कहा, इन इन संदिग्ध की गिरफ्तारियां दिल्ली के सलीमपुर, अमरोहा, मेरठ, लखनऊ, हापुड़ से हुई है। पूछताछ के बाद और भी लोगों की गिरफ्तारी की संभावना है। उन्होंने यह भी कहा कि एनआईए की छापेमारी में 120 अलार्म घड़ियां मिली हैं। इससे पता चला है कि बड़ी संख्या में बम बनाना चाह रहे थे। दिल्ली और यूपी पुलिस की मदद से एनआईए ने दिल्ली और यूपी की 17 लोकेशन पर छापेमारी की है। आलोक मित्तल ने यह भी बताया कि छापेमारी के दौरान एनआईए ने रॉकेट लॉन्चर सहित कई खतरनाक हथियार बरामद किए हैं, साथ ही साढ़े सात लाख कैश बरामद किए हैं। ये संदिग्ध एक बड़ी घटना को अंजाम देने की फिराक में थे। इन लोगों से 100 मोबाइल फ़ोन, सिम कार्ड बरामद किए गए हैं और बड़ी संख्या में मेमोरी कार्ड भी बरामद किए गए हैं।